कठिन परिश्रम से सफलता मिलती है, आलस्य से पराजय और अहंकार से कठिनाइयाँ। वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Online Study Point में। और आज है 19 अक्टूबर। आज हम देखेंगे 19 अक्टूबर के महत्वपूर्ण Current Affairs प्रश्नों को। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए ताकि हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण Current Affairs प्रश्नों को। आज का पहला सवाल है, हाल ही में किस प्रदेश में काटी बिहू पर्व मनाया जा रहा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, असम राज्य। असम राज्य में काटी बिहू पर्व मनाया जा रहा है, जो कि बिहू उत्सव का ही एक पार्ट होता है। असम प्रदेश में बिहू पर्व को बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इस वर्ष 18 अक्टूबर को काटी बिहू पर्व मनाया जा रहा है। असमिया कैलेंडर के अनुसार यह पर्व काटी मास में मनाया जाता है और इसे कंगोली बिहू के नाम से भी जाना जाता है। यह चावल की फसल की वृद्धि और नई फसल के मौसम की शुरुआत को दर्शित करता है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। बात करें असम की तो राजधानी है दिसपुर, मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा और राज्यपाल हैं गुलाब चंद कटारिया। लोकसभा सीट है यहाँ से 14 और राज्यसभा सीट है यहाँ से 7। अब देख लेते हैं भारत में मनाए जाने वाले कुछ अन्य प्रमुख उत्सवों को जो अलग-अलग राज्यों में मनाए जाते हैं। वांगला महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? मेघालय में। खजुराहो महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? मध्य प्रदेश में। सरहुल महोत्सव झारखंड में मनाया जाता है। बूमचू महोत्सव मध्य प्रदेश में मनाया जाता है। तो इन उत्सवों को आप लोग याद रखिएगा, यहाँ से भी एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। हाल ही में विश्व आघात दिवस कब मनाया गया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, 17 अक्टूबर को। विश्व आघात दिवस प्रतिवर्ष 17 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का उद्देश्य ट्रॉमा के कारण, लक्षण और इसके रोकथाम के उपायों के बारे में लोगों को जागरूक करना है। ट्रॉमा किसी भी उम्र में व्यक्ति को प्रभावित कर सकती है और यह शारीरिक, मानसिक दोनों तरह से लोगों को प्रभावित करती है। इस वर्ष की इसकी थीम क्या रखी गई है दोस्तों, आपको बता दें तो इसकी थीम है embracing resilience overcoming trauma's impact. तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। देख लेते हैं अक्टूबर माह में मनाए जाने वाले कुछ अन्य प्रमुख दिवसों को, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बन जाते हैं। 11 अक्टूबर को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस यानी इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे। 12 अक्टूबर को मनाया गया है विश्व गठिया दिवस। 13 अक्टूबर को मनाया गया है वर्ल्ड साइट डे। 14 अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस। तो इन दिवसों को आप लोग जरूर याद रखिएगा इनकी थीम के साथ। नेक्स्ट है, हाल ही में राज्य सरकार, किस राज्य सरकार ने स्वच्छ त्यौहार स्वस्थ त्यौहार अभियान शुरू किया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, उत्तर प्रदेश राज्य ने।
ये है उत्तर प्रदेश राज्य के माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी। उत्तर प्रदेश सरकार ने आगामी त्योहारों के मद्देनजर मंदिरों और आसपास के क्षेत्रों में विशेष स्वच्छता अभियान शुरू किया है। इसके लिए योगी सरकार स्वच्छ त्यौहार स्वस्थ त्यौहार अभियान चला रही है। नगर विकास एवं ऊर्जा विभाग ने प्रदेश के सभी नगर निकायों में साफ सफाई के लिए cleanliness is next to godliness का मूल मंत्र देते हुए नवरात्र, दशहरा और दीपावली जैसे त्योहारों को स्वच्छ त्यौहार स्वस्थ त्यौहार के रूप में मनाने का संदेश जारी किया है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। उत्तर प्रदेश की बात करें तो राजधानी है लखनऊ, मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, लोकसभा सीट है यहाँ से 80 और राज्यसभा सीट है यहाँ से 31। नेक्स्ट है, हाल ही में पीवी गंगाधरन का निधन हो गया, वे कौन थे? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी फिल्म प्रोड्यूसर। ये है पीवी गंगाधरन जी, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, इन्हीं का निधन हो गया है। मशहूर फिल्म प्रोड्यूसर पीवी गंगाधरन का हाल ही में निधन हो गया। ये 80 वर्ष के थे और इन्होंने स्वास्थ्य समस्याओं के कारण हॉस्पिटल में भर्ती थे और इनका इलाज चल रहा था कोझिकोड में। इसी के फलस्वरूप इनका निधन हो गया है और इनके चले जाने से साउथ इंडस्ट्री में काफ़ी शोक लहर मची हुई है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। किस संस्था ने कॉल मनी मार्केट में थोक डिजिटल रुपए के लिए एक पायलट कार्यक्रम शुरू किया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी भारतीय रिजर्व बैंक ने। भारतीय रिजर्व बैंक ने इंटरबैंक कॉल मनी मार्केट में अपने केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्रा के थोक खंड के लिए एक पायलट कार्यक्रम शुरू किया है। मीडिया रिपोर्टों के अनुसार चार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों और पांच निजी क्षेत्र के बैंकों सहित नौ bank e rupee call money pilot में भाग ले रहे हैं। यह थोक सीबीडीसी के परीक्षण का दूसरा उपयोग मामला है। पहला सरकारी प्रतिभूति बाजार में पिछले साल नवंबर में पेश किया गया था, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। भारतीय रिजर्व बैंक की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935 को। मुख्यालय है मुंबई महाराष्ट्र में। गवर्नर है शक्तिकांत दास। नेक्स्ट है, आठवीं ब्रिक्स अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी भारत ने। आठवां ब्रिक्स अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता सम्मेलन 2023 नई दिल्ली में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग द्वारा आयोजित किया गया था। ब्रिक्स प्रतिस्पर्धा प्राधिकारियों द्वारा हस्ताक्षरित संयुक्त वक्तव्य में प्रतिस्पर्धा संचालित विकास और सामाजिक आर्थिक प्रगति को बढ़ावा देने की दिशा में संरेखण का आह्वान किया गया था। सीसीआई ने 2025 में आयोजित होने वाले नौवें ब्रिक्स अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता सम्मेलन के लिए दक्षिण अफ्रीका को कमान सौंप दी है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। Eighth BRICS international competition conference किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो यह आयोजित किया गया था भारत के द्वारा, और यह कब आयोजित किया गया था? ग्यारह ग्यारह से तेरह अक्टूबर तक न्यू दिल्ली में।
बात करें ब्रिक्स की तो ब्रिक्स विश्व के अग्रणी उभरती अर्थव्यवस्थाओं ब्राजील, रूस, भारत, चीन तथा दक्षिण अफ्रीका के समूह का संक्षिप्त रूप है। वर्ष 2001 में ब्रिटिश अर्थशास्त्री जिम ओनील ने ब्राजील, रूस, भारत और चीन की चार उभरती अर्थव्यवस्थाओं का वर्णन करने के लिए ब्रिक्स शब्द को बनाया था। दिसंबर 2010 में दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया था, जिसके बाद इस समूह ने संक्षिप्त नाम ब्रिक्स अपना लिया था। नेक्स्ट है, नई दिल्ली में इंडिया स्किल्स 2023-24 का शुभारंभ किस केंद्रीय मंत्री ने किया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, धर्मेंद्र प्रधान ने। केंद्रीय शिक्षा और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नई दिल्ली में इंडिया स्किल्स 2023-24 का शुभारंभ किया है। साथ ही उन्होंने विश्व कौशल 2022 के विजेताओं को सम्मानित भी किया। भारत ने वैश्विक प्रतिस्पर्धा में ग्यारहवां स्थान हासिल किया है। विश्व कौशल प्रतियोगिता दुनिया की सबसे बड़ी कौशल प्रतियोगिता है जो हर दो साल में आयोजित की जाती है। इसका आयोजन वर्ल्ड स्किल्स इंटरनेशनल द्वारा किया जाता है, जिसमें छियासी सदस्य देश हैं। तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, मिशन चंद्रयान थ्री पर गतिविधि आधारित वेब पोर्टल अपना चंद्रयान किसने लॉन्च किया है? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, धर्मेंद्र प्रधान ने। केंद्रीय शिक्षा, कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नई दिल्ली में वेब पोर्टल अपना चंद्रयान लॉन्च किया है, जिसमें मिशन चंद्रयान तीन पर स्कूली छात्रों के लिए गतिविधि आधारित मटेरियल सहित क्विज उपलब्ध हैं। इसे एनसीईआरटी द्वारा विकसित किया गया है और इसके अतिरिक्त केंद्रीय मंत्री ने चंद्रयान तीन पर 10 विशेष मॉड्यूल भी जारी किए हैं। तो ये बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, क्योंकि चंद्रयान थ्री से जुड़ा हुआ है, तो इसे आप लोग जरूर याद रखिएगा, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जीतने वाले पहले तेलुगु एक्टर कौन बन गए हैं? इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, अल्लू अर्जुन। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड दिग्गज अभिनेता अल्लू अर्जुन को दिया गया है। अल्लू अर्जुन को यह अवार्ड उनकी सुपरहिट फिल्म पुष्पा के लिए दिया गया है। अल्लू अर्जुन राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जीतने वाले पहले तेलुगु एक्टर भी बन गए हैं। वहीं सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड फिल्म सरदार उधम सिंह को दिया गया है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। और ये हैं अल्लू अर्जुन, जैसा कि आप पहचान रहे होंगे इन्हें पिक्चर में देख के, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। आज का आखिरी सवाल है, इस वर्ष आयुर्वेद दिवस किस थीम पर आयोजित किया जाएगा? तो इसका सही जवाब है option A, Ayurveda for one health health यानी एक हेल्थ के लिए आयुर्वेद। तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा। ये कब मनाया जाता है दोस्तों? तो आयुर्वेदा डे मनाया जाता है 10 नवंबर को। इस वर्ष आयुर्वेद दिवस दुनिया भर के 100 देशों में आयोजित किया जाएगा। इस वर्ष इसकी थीम क्या थी? One health, Ayurveda for one health. इसी दिवस, इस दिवस को सफल बनाने के लिए आयुष मंत्रालय देश के सभी मंत्रालयों के साथ सहयोग कर रहा है, तो इसे आप लोग ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अब देख लेते हैं 18 अक्टूबर के ऑलराउंडर रिवीजन को फटाफट। हाल ही में कौन मणिपुर हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं? जस्टिस सिद्धार्थ मृदुल। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस 2023 कब मनाया गया? 17 अक्टूबर को। हाल ही में श्रमिकों के लिए न्यूनतम मजदूरी सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? झारखंड। हाल ही में डेनियल नोबोवा किस देश के सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति बनेंगे? इक्वाडोर। हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के काजू को भौगोलिक संकेत टैग मिला है? गोवा को। किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीत लिया है? रॉकेटरी द नाम्बी इफेक्ट। हाल ही में किसने दुनिया का पहला एआई वॉलेट लॉन्च किया है? रैस्पर डॉट ए आई। हाल ही में कौन ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 का उद्घाटन करेंगे? नरेंद्र मोदी जी। किस भारतीय राज्य ने गरीबी उन्मूलन योजना अरुणोदय 2.0 शुरू की है? असम राज्य ने। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया है? वियतनाम में। तो दोस्तों इसे आप लोग याद रखिएगा। और अब देख लेते हैं आज के प्रश्न को। किस भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने गरीबी उन्मूलन योजना अरुणोदय 2.0 शुरू की है? ऑप्शन दिए गए हैं, आप अपना सही जवाब कमेंट सेक्शन में भेजते रहें। और अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करवाते रहें। आज की वीडियो यहीं तक थी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।